नमस्ते बच्चों, आज हम Hindi विषय का अध्ययन करेंगे। हम पढ़ रहे थे पाठ क्रमांक पाँच, एकता का बल। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि एक दिन सुबह सूरज निकला और बारिश रुक गई। उसके कारण सारे कबूतर खुश होकर भोजन की तलाश में उड़ चले। अभी आगे क्या हुआ होगा हम इस वीडियो में देखेंगे। थोड़ी देर के बाद उन्हें एक जगह बहुत सा अनाज बिखरा हुआ दिखाई पड़ा। अभी देखो, थोड़ी देर उड़ने के बाद उन कबूतरों को एक ही जगह पर बहुत सारा अनाज बिखरा हुआ दिखाई पड़ा। एक कबूतर ने कहा, देखो यहाँ कितना अनाज है, अब आगे जाने की जरूरत नहीं है, चलो सभी पेट भर कर खाए। अभी देखो, उनमें से एक कबूतर ने सारे कबूतरों को कहा कि देखो यहाँ पर कितना सारा अनाज है, अभी हमें आगे जानो, जाने की जरूरत नहीं है, अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर ही रुकते हैं और सभी पेट भर कर खाते हैं। एक बूढ़े कबूतर ने कहा, रुको, जंगल में एक ही जगह पर इतना सारा दाना कहाँ से आ गया, जरूर धोखा है। अभी देखो, उनमें से एक बूढ़ा कबूतर था, उस, उसने सारे बाकी कबूतरों को कहा कि रुको, जंगल में एक ही जगह पर इतना सारा दाना कहाँ से आया। उसने, उन्होंने उस बूढ़े कबूतर ने उन बाकी कबूतरों को प्रश्न पूछा कि यहाँ पर इतना सारा दाना कहाँ से आ सकता है, जरूर कुछ धोखा है, जरूर कुछ गड़बड़ है यहाँ पर, क्योंकि जंगल में आसानी से एक ही जगह पर बहुत सारा अनाज नहीं दिखाई पड़ता है। लेकिन कबूतर बहुत भूखे थे, उन्होंने बूढ़े कबूतर की बात नहीं मानी। पर क्या हुआ, वह कबूतर सारे भूखे थे, बहुत दिन उन्होंने खाना नहीं खाया था, तो वह भूख के कारण व्याकुल हो थे। तो उन्होंने उस बूढ़े कबूतर की बात नहीं मानी और आगे क्या हुआ होगा देखते हैं। सारे कबूतर नीचे उतरकर दाना चुगने लगे, लेकिन बूढ़ा कबूतर नीचे नहीं उतरा। फिर क्या हुआ, उन्होंने बात नहीं मानी और वह सारे नीचे उतर गए और दाना चुगने लगे। इस चित्र में देखो कैसे नीचे उतरकर वह दाना चुग रहे हैं, पर वह बूढ़ा कबूतर नीचे नहीं उतरा।
वह पास के पेड़ पर बैठ गया। कबूतरों ने भरपेट अनाज खाया। जब वे उड़ने लगे तो उनके पंजे वहां बिछे जाल में फंस गए। कबूतर अपने पंख फड़फड़ाने लगे। फिर क्या हुआ? वह कबूतर, बूढ़ा जो कबूतर है, वो नीचे नहीं उतरा, वह पास के पेड़ पर बैठ गया। कबूतर ने पेट भर वहां पर बिखरा हुआ अनाज खाया। जब वे उड़ने लगे तो उनके पंजे वहां बिछे जाल में फंस गए। वहां पर जाल बिछाया था, अनाज के नीचे वहां पर जाल बिछाया था शिकारी ने। तब उनके पंजे उस जाल में फंस गए और वह उड़ने की कोशिश करने लग गए, अपने पंख फड़फड़ाने लगे। इस चित्र में देखो, वो दाना चुग रहे हैं और नीचे जाल बिछाई दिखाई दे रहा है हमें। तो वह उनका पैर देखो कैसे फंस गया है, उनके पंजे उस जाल में फंस गए और वो उड़ने की कोशिश कर रहे हैं। देखो पंख फैला रहे हैं और उड़ने की कोशिश कर रहे हैं, पर वो उड़ नहीं पा रहे हैं। अभी आगे क्या हुआ होगा हम अगले वीडियो में देखते हैं। धन्यवाद।